नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल RBSC Online Classes में आज से अपने शुरू करने जा रहे हैं आपका जो नया सेशन है उसके बारे में आज से जो आपका नया सेशन है उसकी शुरुआत करेंगे बहुती अलग तरीके से क्या तरीका है उसके लिए अपन बा का मतलब और भी बहतर बना दिया गया है जो पहले तरीका था उसको और ज्यादा इंप्रूव कर दिया गया है जिससे अपने जो पढ़ने में बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है और आपको समझ देने में भी बहुत ही आसानी होने वाली है क्या है यह सर्पा क्या है तो आपको देखे हो गया यह क्या है एक आपके लिए पढ़ाने का तरीका है उसको बहुत जादा बहतरीन बनाने के लिए आपके लिए लेकर आए एक बहुत बड़ा स्मार्ट बोर्ड क्या है जिससे आपको क्या फाइदा होने वाला है वो आमने बता दिया है कि आप आपको जो पढ़ने का आपको जो समझने का तरीका है वो बहुत ही एंप्रू हो जाएगा बहुत ही अच्छा हो जाएगा तो देखो इसके अंदर अपने जो पढ़ने के लिए सबसे पहले आप सभी का स्वागत है RBSC की आर्मी यानि जो अपने राज़तान बोर्ड की तयारी कर रहे हैं अब जो NCRT का स्लेबस लगा है उसके अनुसार अपन तयारी करेंगे नए सेसन के अनुसार तो नए सेसन की सुरुआत करते हैं आज लेकिन उससे पहले अपन कुछ यहाँ पर इस स्मार्ट बोर्ड के बारे में देख लेते हैं और नए सेसन की सुरुआत किस तरह से करेंगे उसके बारे में देख लेते हैं तो देखते हैं सबसे पहले सभी का स्वागत है यहां पर RBC Online Classes में RBC की आर्मी यानि आप सभी का जो इतना बड़ा हमारा परिवार है उन सब का हमने स्वागत करते हैं एक बार फिर से स्मार्ट बोर्ड के साथ में तो आगे अपन देखते हैं इसके अंदर नए सेशन के क्या और इंप्रू करने वाले हैं क्या-क्या और नए आपके लिए जो इंप्रूमेंट जितना कर सकते हैं क्या-क्या किया जा रहा है वो देखते हैं तो देखो इसके अंदर सबसे पहले आपन जो शुरुआत करने जा रहे हैं वो है नए सेशन के आज से सुरुआत करने ज किया है सिर्फ ग्यान एक्जाम के लिए नहीं है अपनी जिंदगी के लिए आगे भी काम आने वाला है जब आप competition एक्जाम देंगे या और भी कोई तयारी करते हैं तो यह आपका ग्यान बहुत जबाद क्या रखाएगा इसके पांगी देखते हैं कि अब जो नया सेशन awit चुरू करेंगे वेह बहुत बड़ी दिया हैं तो आपको सबसे पहले यह बता दें कि इसके इंदर जो नया सेशन है वे आपकेette लिए is इसमें एड कर दिया जाएगा अभी तक जो अपनी क्लासे हैं वो 10th क्लास की ही थी लेकिन अब 8th, 9th, 10th, 11th और 12th सारी क्लासे साथ में चलेगी लेकिन आपकी 10th, 11th और 12th बहुत जल्दी एक दो दिन में शुरू होने वाली है तो आपको सूचना दे देंगे एक दो दिन में कब शुरू होने वाली है उसके बाद में इसके जो features हैं वो क्या-क्या अब रखे गए हैं तो देखो सबसे पहले 11th और 12th के अंदर दो stream रखी गई है दो stream कौन-कौन सी है एक है science और दूसरी है arts साइंस के subject शुरू किये जाएंगे science में कौन-कौन सा होगा एक तो होगा PCV यानि physics, chemistry, biology और दूसरा होगा PCM यानि mathematics ये दोनों ही subject इसके अंदर शुरू किये जाएंगे यानि physics, chemistry तो सेम है math या biology में से दोनों ही subject start किये जाएंगे जो आपके अच्छा लगे वो आप ले सकते हो दूसरा है ये जो topic है वो दोनों ही medium में है यानि आप इसको दोनों ही medium हमें पढ़ सकते हैं Hindi medium और English medium दोनों में ही पढ़ाए जाएगा ताकि आपको पिछली बार जो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर हम English medium से हमें तो problem हो रही थी हालांकि कुछ subject पिछले time भी शुरू किये गये थे पिछले session में भी लेकिन इस session में आपके जो subject हैं वो बहुत medium में चलेंगे दोनों ही medium में उसके बाद में अपन जो अब teaching का जो process होगा वो digital board के साथ होगा यानि अपने पढ़ाई के अंदर बहुत ज़्यादा improvement होने वाला है आपको बहुत ही easy way से समझ में आ जाएगा अपन बहुत ही आसान से तरीके से इसको समझेंगे ताकि आपको यह समझने में बहुत ही आसानी हो और हर topic को आप अच्छी तरह समझ परें इसके बाद में अगला है best faculty यह सबसे important topic है यहाँ पर आपको जो teacher यहाँ पर provide कराए जाएंगे पढ़ाने के लिए वो subject expert के साथ साथ आपको teaching में भी expert होंगे यानि खुद भी subject expert होंगे और साथ मे आपको जो पढ़ाने का समझाने का उनका तरीका होगा वो भी बहुत ही बैतरीन होगा आपने पिसले session में भी देख लिया होगा और RBS ये online classes है वो आपके लिए इसलिए आप इतना like और इसको इतना sport इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपको जो यहाँ से dedication दिया जाता है यानि जो teacher यहाँ पर पढ़ा रहा वो बिल्कुल perfect आपके सामने लाकर खड़ा किया जाता है जो आपको पढ़ाने का तरीका बहुत ही आसान कर देता है और मुस्किल से मुस्किल subject आपको बिल्कुल आसान से तरीके से आपके सामने पेस करता है जिससे आपको आसानी से समझ में आ बात करेंगे वो किसके अंदर एप के बारे में जो अपना चल रहा है आपको पता होगा इसके बारे में और पर तो यूच्छों को यूट्यूब चैनल पर देखने में या उसको सर्च करने में प्राउबलम होती है तो app के अंदर आपको class wise और subject wise वीडियो बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे तो बहुत सारे student जो वहाँ पर जो channel पर वीडियो नहीं मिल रहा है वो app पर जाकर उसको देख सकते हैं और बिल्कुल आसानी से user friendly यानि बहुत ही easy way में एप बनाए गया है ताकि हर कोई बच्चा जो बहुत कम मोबाइल चलाना जानता है वो भी इसको आसानी से चला सके दूसरा जो इसके अंदर है वो है अप्ग्रेट अच्छी तरीके से नहीं उपा रहा था लेकिन अब उसको जलदी ही अप्ग्रेट कर देंगे और आपको एक टाइम लिमिट दे देंगे उस टाइम के अंदर आप कोई आप पूछते हैं तो उसका solution आपको प्रवाइड करवा दिये जाएगा उसके बाद में प्रवाइड करवा दिये जाएगे इससे क्या फाइदा है अगर आप जो आपने वीडियो में अच्छी तरह समझा है अगर वही नोर्स आप उसको पढ़ेंगे तो आपका जो टापिक है वह एकदम परफेक्ट हो जाएगा पिर आप उसको बूलेंगे नहीं और जो टापि सिरफ एक तो पढ़ाने का तरीका होता है एक तो आपको पढ़ा दिया एक होता है आपको सिखा दिया अगर आपने कोई चीज सीख ली तो फिर आप उसको भूलेंगे नहीं इसके बाद में अगला जो प्वेंट आपको डाउट सेशन में आपको टाइम लिमिट के अंदर आप कोई भी डाउट बोच सकते हैं उसका सोलेशन आपको मिलेगा उसके बाद लास्ट आपको जो बहुत ही बहतरीन तरीके से इसवार भी अपने चलना था टेस्ट एंड क्विज जो टेस्ट सीरीज मॉडल टेस्ट पेपर की क्विज चल रही थी उसके अंदर आपने दे सोल कर दीगी और आपको यह बहुत बहुत बहतरीन एप बना दिया गया है तो जल्दी उसके अंदर सारा कुछ इंप्रोमेंट करके जो नया स्लेबस है वह आपको उसके अंदर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा तो यह सारी चीज़ें आप इसके अंदर देख सकते हैं RBSC Online Classes एप के अंदर यह एप आप Google Play Store से जाके डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ पर आपको सर्च करना है RBSC Online Classes और वहां से आप उस एप को डाउनलोड कर सकते हैं Google Play Store से बिल्कुल फिरी है आप उसको यूज कीजिएगा आप कैसा लगता है यह भी आपको रिव्यू जरूर पर दिजेगा आपको यह जो कि मैं है sara दे रही है यह आपको लिए बहुत ही फायदेमनद होने वाला है इसके अंदर स्मार्ट आगे पढ़ेंगे तो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है आपके पढ़ने में भी और हमें पढ़ाने में भी तो उमीद करते हैं आपको smart board के साथ नए session में बहुत ज़्यादा उसा के साथ आप शुरुआत करने वाले हैं और पढ़ाई में बहुत ही जैसे आपकी school बंद है तो ये मतलब नहीं है कि school बंद है हमें comment box में लिकर ज़रूर बताएं बाकी की जो information है वो आपको जल्दी दूसरे वीडियो के मादम से प्रवाइड कर दी जाएगी कि आपका session कब से शुरू हो रहा है और कितने तारीख से क्या timing रहेगा तो आज के वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद